Hello to all students BSc first year. हम साइलोटम पढ़ चुके हैं और साइलोटम के बाद जो हमारा सेकंड जेनरा है वो है lycopodium टेरिडोफाइट्स में। उसके characteristics, life cycle, reproductive characters ये हमें पढ़ने हैं। और जब हम इसका क्लासिफिकेशन देखते हैं तो ये एक टेरिडोफाइटियंस है और डिवीज़न लाइकोफाइटा है, ई लिग्यूलोप्सिडा है क्लास। लिग्यूल नहीं होता है इसलिए ई लिग्यूलोप्सिडा है। ऑर्डर है लाइकोपोडियल्स और फैमिली है लाइकोपोडियसी और जो जीनस है वो है lycopodium और इसकी लगभग 180 स्पीसीज हैं इस जीनस में, जो lycopodium जीनस है उसमें। जो lycopodium है, the living Lycopodiales are the representatives of a group which during the Carboniferous period जिस, uh, formed the chief vegetation. Carboniferous जो पीरियड था उसके दौरान यह मुख्य, uh, वेजिटेशन के रूप में उपस्थित थे। Many of these, uh, then growing like, like Lepidodendron जो था एक जो फॉसिल्स जो मिला है वो काफ़ी बड़े ट्रीज थे। The modern representative are small and herbaceous sporophyte. अभी जो इसमें पाए जाते हैं इस वक्त वो छोटे और हर्बेसियस हैं। The leaves are small and simple, each leaves possessed an unbranched midrib. इसमें, अ, जैसे पत्तियां होती हैं जो मिडरिब है वो अनब्रांच्ड होती है, मतलब इस तरह से और शिराएं नहीं निकली होती है, सिर्फ सिंपल लीव्स होती है जिसमें एक ओनली मध्य शिरा उपस्थित होती है। लीव्स हैव नो लिग्यूल्स, जो लीव्स हैं उनके कक्षस्थ में एक और अटैचमेंट्स छोटा सा होता है उसको लिग्यूल्स कहते हैं। इस क्लास lycopodium में वह नहीं पाया जाता। There are no leaf gaps in the stele of stem, यहाँ पर कोई लीफ गैप्स भी नहीं पाए जाते। The sporophyll may or may not be restricted to the terminal. जो स्पोरोफिल है जहाँ पर स्पोरेंजिया लगती है, देखिए पत्तियाँ जो होती हैं ओके, और पत्तियाँ जिनके कक्ष में बीजाणुधानी होती है ओके, जिनके ऊपर बीजाणुधानी होती है ये कोई पत्ती है, मिडरिब है इसमें, और यहाँ पर अगर कोई बीजाणुधानी है तो ये जो पत्ती है, इस प्रकार की पत्ती जहाँ पर बीजाणुधानी लगी हुई होती है उसको हम स्पोरोफिल कहते हैं, बीजाणुपर्ण हिंदी में। The sporophyll and simple vegetative leaves may be similar और डिसिमिलर, दोनों एक जैसी भी हो सकती हैं और डिफरेंट भी हो सकती है। They possess homosporous sporangia. सम बीजाणु, बीजाणुधानियाँ पाई जाती है। गुरु बीजाणु लघु बीजाणु वाला डिफ्रेंशिएशन इसमें नहीं पाया जाता। सेम एज साइलोटम, साइलोटम में भी ये सिस्टम था। The gametophyte are wholly और पार्शली सबटेरेनियन, यह टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं। The antheridia remains embedded in tissue of the prothallus. Uh, the and, uh, androzoids are biflagellate. जो गैमेटोफाइट है इसका, उसमें जो एंथ्रीडिया पाए जाते हैं वो एम्बेडेड यानी धसे हुए पाए जाते हैं प्रोथेलस में। जिस तरह से व्रंथ होता है जो हमने देखा था, इस तरह से ये व्रंथ इसमें नहीं पाया जाता। जो प्रोथेलस होता है उसके अंदर टिश्यू में धसा हुआ पाया जाता है। और इसके बाद जो इसके मेल गैमेट्स बनते हैं जिनको बोलते हैं एंड्रोजॉइड्स, वो बाइफ्लैजिलेट होते हैं, दो फ्लैजिला निकले हुए होते हैं। तो ये सब इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं। डिस्ट्रीब्यूशन और जो हैबिट है, कहाँ कहाँ ये पाए जाते हैं, वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन पाया जाता है, सब जगह पाए जाते हैं। बट मेनली ये ट्रॉपिकल उष्ण और उप उष्ण जो फॉरेस्टर्स हैं, India they are found in the hills of eastern Himalayas, ठीक है, यहाँ पर पाए जाते हैं। ये एक डायग्राम दिया हुआ है हमारी लैब में, मौजूद भी है इसके, और ये आपके प्रैक्टिकल में भी है जहाँ पर आपको इसकी स्टेम टी एस कटिंग करनी है। The plants are commonly known as ground pines. ये जो पाइन्स, जो कॉनिफर्स प्लांट्स होते हैं बड़े-बड़े, वो काफ़ी बड़े वृक्ष होते हैं, लेकिन इनको ग्राउंड पाइन्स भी कहते हैं। इनका अपीयरेंस ऐसा आता है, ऐसे दिखने में इस तरह से लगते हैं, ये जो डायग्राम दिया हुआ है, ओके। और इनको क्लब मॉस कहते हैं, ट्रेलिंग एवरग्रीन्स भी कहते हैं। इनकी कई जातियां हैं, जैसे lycopodium क्लेवेटम, सरनम, हिमोंटी, इस तरह से। क्लेवम इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है, क्लेवेटम जो जाति है वो सबसे इम्पॉर्टेंट जाति है इसकी।
अब इसका स्पोरोफाइट जो मेन प्लांट बॉडी है वो किस प्रकार की होती है? All species possess small herbaceous और shrubby sporophytes. The stem in almost all the species is delicate and weak. Um, बहुत डेलिकेट और वीक यानी कमज़ोर होता है। Some species are epiphytic. Epiphytic का क्या मतलब है? वो जो दूसरे प्लांट्स के ऊपर डिपेंड रहती है, विद इरेक्ट और पेंडेंट स्पोरोफाइट्स, जिसमें इरेक्ट होता है या पेंडेंट लटका हुआ स्पोरोफाइट पाया जाता है। While the other species are terrestrial, ज़मीन पर, और हैव ए ट्रेलिंग हैबिट्स, और नीचे, नीचे की तरफ ट्रेल करती है। ओके, बिछा हुआ जैसे घास में पाया जाता है stem. The stem and its branches are densely covered with small leaves. और जो स्टेम होता है उसमें चारों तरफ खूब सारी पत्तियां पाई जाती है। स्टेम कैसा है? Species related to sub genus Eurostachya possess branched और unbranched stem that are erect और pendant but never creeping. Okay, कहीं कहीं ये ब्रांच और अनब्रांच होता है, जो इस ये सब जीनस है यूरोस्टेकिया, वहाँ पर कब क्रीप नहीं करता है, मतलब नीचे की तरफ नहीं रहता। This sub genus included Selago lucidum, Phlegmaria. If the stem is branched, अगर स्टेम ब्रांच्ड होता है तो ये हमेशा डाइकोटोमियस यानी दो भागों में विभक्त रहता है। Usually the successive dichotomy are found at right angle to one another. Right angle 90 degree के एंगल पर डाइकोटोमी पाई जाती है, दो भागों में विभक्त होता है। The species belong to this sub genus. इस तरह से देखिए इसका स्टेम की एक, ओके, तो हमने डिफरेंट टाइप के इसके अंदर स्टील पड़े थे, ये भी एक डिफरेंट टाइप का स्टील है। इसके अंदर भी आप देखिए पिथ प्रेजेंट नहीं है। ओके, बाहर वाली एपिडर्मिस है, इस एपिडर्मिस में बहुत सारे रीजेस हैं, ये जो रीजेस आ रहे हैं, और यहाँ पर बहुत सारी पत्तियाँ हैं, बहुत सारी पत्तियाँ, तो उस वजह से एपिडर्मिस कंटिन्यू नहीं होती है। उसके बाद हाइपोडर्मिस है, पेरेन्काइमस कॉर्टेक्स है, स्क्लेरेनकाइमेटिक कॉर्टेक्स है, उसके बाद फिर जाइलम है, जाइलम अलग-अलग टुकड़ों में पाया जाता है, फ्लोएम है, एंडोडर्मिस है, तो इस तरह का स्टेम इसमें पाया जाता है। ओके, अब देखिए lycopodium में जो स्टेम है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका स्टील ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन ज़रूर याद रखिए आप। ये क्वेश्चन काफ़ी बार ऑब्जेक्टिव में मैंने अटेंड किया है कि इसकी कौन सी कौन सी जातियों में किस किस प्रकार का स्टील पाया जाता है। देखिए lycopodium ए और सेरेटम, एनोनिटम, सर्नुअम। तो इसमें एक डिफरेंट प्रकार का स्टेम पाया जाता है। ये देखिए इस डायग्राम के अंदर एक मेन स्टेम है। ओके, उस मेन स्टेम जो है उसके साथ ये जो ब्रांचेस हैं ये 90 डिग्री के एंगल पर इरेक्ट पोजीशन में है। ये स्ट्रोबलाई है। स्ट्रोबिलस जो होता है वो बहुत सारी बीजाणुधानी का एक ग्रुप होता है। ओके, कहीं कौन कहते हैं स्ट्रोबिलस थोड़ा सा इतना कॉम्पैक्ट नहीं होता है, इतना रिजिड नहीं होता जितना कि कौन होता है। कौन आगे जिम्नोस्पर्म में बोलते हैं, यहाँ पर भी जब इक्विसिटम में आप देखेंगे तब वैसी सी पोजीशन आ जाएगी। बहुत सारी तरह की पत्तियों का अरेंजमेंट पाया जाता है lycopodium की विभिन्न जातियों में, विभिन्न प्रकार की स्पीसीज में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की पत्तियों का अरेंजमेंट यहाँ पाया जाता है। जो लीव्स हैं आर स्मॉल, सिंपल, ससाइल, छोटी सी होती है, ससाइल यानी व्रंत नहीं पाया जाता, न्यूमेरियस बहुत सारी होती है and cover the axis closely, और जो तना है वो दिखाई ही नहीं देता, इतनी क्लोजली वो पैक्ड रहती हैं आपस में। Typically the leaves are two to ten millimetre long. Usually the leaves are arranged in closed spiral. Clavatum और एनोटी, एनोटिनम में ये स्पाइरली अरेंज होती है, while the other cases whorl यानी एक ग्रुप में, गोले में अरेंज होती है सरनुअम में और वर्टिसिलेटम में। In the some species the leaves are found to be arranged in opposite pair. कुछ में अपोजिट अरेंजमेंट भी होता है, इरेगुलरली भी अरेंज होती है। ओके, और लेंस्यूलेटेड होती है, पॉइंटेड होती है। ये लीव्स का टीएस है, इतना इम्पोर्टेंट तो नहीं है ये, लेकिन आप थोड़ा सा देख लें, इतना माइन्यूट क्वेश्चन तो नहीं पूछा जाता है कि लीव्स की टीएस काट कर देखी जाए। ओके, थोड़ा सा इसमें देख लें, एपिडर्मिस है, वेस्कुलर बंडल थोड़ा सा बीच में है, छोटा सा। मीजोफिल सेल्स खूब हैं, गोल एक, एक ही सेम इंटरसेलुलर स्पेसेस काफ़ी हैं। स्टोमा पाया जाता है।
अब इसमें थोड़ी सी स्ट्रोबिलस की कंडीशन देखिए आप। ओके, स्पोरेंजिया, एक स्पोरेंजिया और, अ, जो स्पोरेंजिया, एक स्पोरोफिल, ये एक पत्ती है, ये पत्ती है जहाँ पर बीजाणुधानी लगी हुई है, स्पोरेंजियम लगी हुई है। ओके, ये क्या है, ये यहाँ जो स्ट्रोबिलस है उसका एक स्मॉल सा एक स्पोरोफिल निकाल के बताया। बहुत सारे ऐसे स्पोरोफिल, अ, सारे एक साथ इकट्ठे होकर, ओके, बहुत सारे स्पोरोफिल इस तरह से इकट्ठे होकर और एक स्ट्रोबिलस का निर्माण करते हैं। रूट्स कैसी होती हैं? The roots that arise on the outside of stele do not penetrate the cortical region of stem. Uh, at once these roots turn download, uh, downward and penetrate the soft middle cortex, making canal through it, and ultimately they emerge only at the stem. Such roots are cortical roots. Roots जो है कॉर्टिकल से निकलती है, okay, outside of the stele. देखिए इस प्रकार से ये एक रूट का टीएस है। इसके अंदर देखिए आप, बाहर तो काफ़ी compactly arranged thick walled outer cortex पाया जाता है और अंदर वाला, अ, इनर कॉर्टेक्स पेरेन्काइमा पाई जाती है। ये बाहर जो दिख रहे हैं ये सारे रूट हेयर्स हैं। ओके, कुछ खास स्टीलर सिस्टम तो नहीं पाया जाता है, एक सिंपल सा फ्लोएम और उसके बाद बाहर की तरफ जाइलम पाया जाता है। एपिकल ग्रोथ भी है सबसे आगे किस प्रकार से, तो माना जाता है कि, अ, एपिकल ग्रोथ जो है एपिकल मेरिस्टेम के द्वारा होती है। काफ़ी सारी कोशिकाएँ होती है जो मेरिस्टेम का निर्माण करती हैं। तो, अ, हम इसके आगे इसका जो, अ, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन है या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो हम आगे की तरफ, अ, नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते हैं। Thank you, thank you for watching.